आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। आज के इस वीडियो में प्रेमानंद जी ने आपको बताया है कि ये बातें मान लेने से भगवान के आप हो जाओगे और कुछ नहीं करना पड़ेगा। तो बिना देरी किए हम वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
पुरानी चादर में जब बढ़िया रंग चढ़ जाता है तो फिर दूसरा रंग चढ़ता नहीं है। अब उनके दिमाग में बैठ गया, मैंने सारे तीर्थ किए हैं, दिमाग में बैठ गया, मैंने ये किया है, मैंने वो किया ये सब कुछ नहीं है भाई। मेरी बात मानो, नाम जब करते हुए अपने घर में बैठे हो, सारे तीर्थ आपके चरणों में हैं। मेरी बात मान लो, मेरी बात मान लो। गोस्वामी तुलसीदास जी कह रहे हैं, राम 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 जी जोलो तू न जपी है, तोलो तू कहूँ जाए तिहूँ ताप तपी है। सुरसरी तीर बिन नीर दुख पाई है, सुर तरु तरे तो दारिद सताई है। मान लो बात, राम राम राम, राधा राधा राधा, कृष्ण कृष्ण कृष्ण, एक नाम पकड़ लो पक्का अगला जन्म नहीं होगा। राधा राधा उच्चारण करो और श्वास छूट जाए और भगवत प्राप्ति ना हो तो बात हमारी।
चिंतन हो हृदय गंदे
भरोसा करने पर ही इस मार्ग में आगे बढ़ा जाता है।
अगर हम भागवत
हाँ, नाम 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 चलाओ और भगवत प्राप्ति की बिल्कुल।
दर्शन भागवतिक
अरे पुत्र के बहाने बोला नारायण तो भगवत प्राप्ति हो गई।
रोज
तुम राधा जान के राधा राधा बोल रहे तुम्हें भगवत प्राप्ति नहीं होगी। विश्वास करो, जान के तुम राम राम बोलो भगवत प्राप्ति नहीं होगी। और जो कर्म किया जाए वो भगवत प्रीत्यर्थ किया, यत करोषि, भगवान ने नहीं कहा यत करोषि, जो करते हो मेरे लिए करो, मेरे को अर्पित कर दो या मेरी भावना से करो।
हमको भी ठाकुर हमारे हृदय में ठाकुर सेवा
दोनों बात है कि हमारे सामने जिस हम पुरुष की सेवा कर रहे वो भगवान है।
गति में
जो हम पशु पक्षी किसी की भी, वो भगवान उसमें है।
बहुत सावधानी
भगवत भावना, तो भगवत भावना ही यज्ञ है। यज्ञ नाम भगवान का है।
चलने
भगवत प्रीत्यर्थ, भगवत प्रीत्यर्थ किया हुआ कर्म यज्ञ है और स्वसुख वांछा से किया हुआ कर्म बांधने वाला है, वो निश्चित अवश्य में भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम।
सावधान से आप
और भगवत प्रीत्यर्थ कर्म शुभ अशुभ का नाश करके भगवत प्राप्ति कराता है।
किए हुए हैं।
वो कर्म योग हो जाता है, केवल कर्म नहीं रहता।
से आप के लिए जा
नहीं, जैसे महाराज ने बड़े ही धर्मात्मा पुरुष और गौ सेवक और गौदानी और सब कुछ ब्राह्मणों ब्रह्म ऋषियों को दे देने की भावना रखने वाले, लेकिन थोड़ा सा अपराध तो गिरगिट बन गए, भगवत प्राप्ति में बाधा पहुँच गई।
जी के दर्शन हो सके आना पहने। ऐसी सामर्थ्य नहीं तो सीढ़ी पादुका नहीं पहने। पादुका कर सीढ़ी में खड़ाऊं या
हमें लगता है कि दान पुण्य सुकृत इनके साथ यदि हम अच्युत भावना, सबके प्रति भगवत भावना और भगवत स्मरण रखें तो हमारा सब काम ठीक हो जाएगा, भगवत प्राप्ति हो जाएगी।
दर्शन करने
अगर नहीं तो फिर हमें इस पर विश्वास नहीं शुभ कर्मों पर।
करने जा रहे से और मंदिर
जैसे शुभ कर्म के परिणाम रूप एक मनुष्य शरीरधारी महाराज नहुष देवराज इंद्र पदवी पर बैठते हैं, फिर इसके बाद त्रुटि होने पर अजगर योनि को प्राप्त होते हैं।
भरत जी दर्शन करने के लिए चले अरविंद तो बड़े पड़ गए थे।
जमा नहीं, शुभ कर्म जमा नहीं। भगवत स्मरण करने की इतनी महिमा है कि एक व्यभिचारी पुरुष अंतिम समय अपने पुत्र को पुकारता है, नारायण, उसे भगवत प्राप्ति हो जाती है। इसलिए स्मृति यस्य स्मरण मात्रेण जन्म संसार बंधनात् विमुच्यते नमस्तस्मै विष्णुवे प्रभु विष्णुवे।
मेरा शीश पड़े अर्थात
यदि स्मृति नहीं तो हमारी नज़र में सब व्यर्थ है, क्योंकि आप शुभ कर्म करके, यज्ञ करके, शास्त्र स्वाध्याय करके, सब कुछ करके भगवत प्राप्ति नहीं कर सकते जब तक अखंड स्मृति नहीं होगी।
नहीं हो सकता। लिए दर्शन करने के लिए वही खड़ा। तक ही पहन के
इसके लिए अखंड स्मृति ज़रूरी।
हाँ अव्यावृत भजनात्।
मत बनो ये आग में
भगवान अपनी प्राप्ति का उपाय बताते, अनन्य चेता सततम यो माम स्मृति नित्य सहा तस्याहम सुलभा पार्थ।
अब इतना दृढ़ विश्वास कि ये बच्चे हैं सेवा
देवर्षि नारद जी बताते हैं भगवत प्राप्ति को उपाय, तदर्पिता अखिलाचारिता तद्विस्मरणेन परम व्याकुलते।
हम घूमे तो
समस्त आचरण भगवान को समर्पित किए जाए, श्री कृष्ण अनुकूलेन प्रतिकूल से विसर्जनम, तब हमारे हृदय में अखंड स्मृति तद्विस्मरणेन परम व्याकुलते थे।
पर और सेवा वस्तु
तन्मयाहा, भगवत स्मृति में तन्मय। शुभ कर्म और अशुभ कर्म दोनों बंधन कारक है।
किया गुरुदेव ने
शुभ कर्म सोने की जंजीर है, अशुभ कर्म लोहे की जंजीर है। जब शुभ अशुभ दुर्ग विध्वंस बल, तब जयति जयति जग उच्चरे। शुभ अशुभ दोनों का नाश करके त्रिगुणातीत अवस्था, कालातीत अवस्था भजन से प्राप्त होती है। अगर निरंतर स्मरण भजन नहीं बन रहा तो हमारी दृष्टि में कोई महत्व नहीं तुम्हारे शुभ कर्मों का।
आराधना
वो शुभ कर्म पुण्य क्षीणे मृत्यु लोके विसंति, पुनः ले जाएँगे, नया स्वप्न दिखाएँगे और फिर मृत्यु लोक में गिरा देंगे। स्वर्ग क्या है?
अपने मन से विराजमान किए।
एक अच्छा स्वप्न है बस, और कुछ थोड़ी है।
भोग भोगने के बाद फिर आना।
फिर तो काम बना नहीं ना। हाँ, तो इसलिए जब तक निरंतर भगवत स्मृति आंतरिक भगवान का चिंतन है और शुभ कार्य का कर्ता भाव नहीं रखना है, शुभ कार्य का फल नहीं चाहिए।
बट्टे में बड़ी हुई
इसमें यह भी प्रवीणता रखनी है कि अशुभ कर्मों का त्याग करना है, शुभ कर्म शास्त्र प्रमाणित करना है और उसके फल की आकांक्षा नहीं रखनी और उसके कर्ता भाव का त्याग करना है।
ब्याह की बात
मतलब निस्वार्थ भाव से।
हाँ, आप कर्ता हैं ही नहीं,
सिंहासन में थे
आप तो साक्षी मात्र हैं।
पेटी में से और गोद
बहुत समझना, करण में जो अध्यात्म तेज पड़ रहा है उससे वो संचलित हो रहे हैं।
और अंदर जल रही है कि प्रभु है। व्यवहार में ये प्रीतम
जैसे एक पर्दा कर दिया जाए और लोहे के कुछ कण फेंक दिए जाएँ, चुंबक यहाँ रख दिया जाए तो उनमें चंचलता आ जाएगी, चैतन्यता आ जाएगी।
प्रीतम दो पहले पालकी राज
जड़ लोहा जो हिल रहा है तो चुंबक की इच्छा नहीं है, उसकी पावर से वो हिल रहा है।
राजकुमार घोड़े पर। राजकुमार बात
ऐसे ही आत्म तत्व के पावर से अंतःकरण संचलित हो रहा है और अंतःकरण तीन गुणों के अनुसार क्रियाएँ में रत है, इंद्रिय मन, और आप उसके दृष्टा हैं और आप उसके संचालक हैं।
उदास
आप उसको सही दिशा देते, गलत दिशा देते, ये आपको देखना है। लेकिन वो पावर गुणानुगुण वर्तनते मनुष्या पार्थ सर्वसा।
पर वो ना वो इतना सुंदर आराधना
ये तीनों गुणों के प्रभाव से हो रहा है। अंतःकरण जो संचलित हो रहा है, आत्म पावर से हो रहा है, और वो आत्म पावर आप हैं, आप दृश्य मात्र हैं, करता नहीं, ये आपके अनुसार बोल रहे हैं।
कि ऐसा नहीं कर रहे।
और फल में सुख दुख के समय कृत्वा लाभा लाभो जय जय।
सेवा के प्रभाव गया था।
सुख दुख में, लाभ हानि में, जय पराजय में, स्थिति परिस्थिति कैसी भी हो, संतुष्टायन के नवा आप चूँकि साक्षी हैं, इसलिए कोई भी स्थिति आपको स्पर्श नहीं कर सकती, कोई भी परिस्थिति आप पर हावी नहीं हो सकती।
वहाँ उसके को लाल महाराज श्याम गुरु
अगर आपने अपने को साक्षी भाव में ला चुके हैं तो, और अगर देह भाव में है तब तो प्रभावित कर लेगी।
किसी भी वस्तु में भावना होनी चाहिए। बोले, ये
फिर उस समय दूसरे भाव से आ जाता है कि भगवान हमारे को निर्मल कर रहे हैं, भगवान हमारे को निर्मल करने के लिए ये परिस्थिति दी है।
प्राण दे सकते हैं। वचन पर गुरु प्रदत्त ठाकुर पर दृढ़ निष्ठा
अगर अनुकूल परिस्थिति आती है तो भगवान दुलार कर रहे हैं, प्रतिकूल आती है तो भगवान कृपा कर रहे हैं, क्योंकि हमें पावन कर रहे हैं।
अब उसने समझ लिया, यही के बीच
और अगर हम ज्ञान भाव में देखते हैं तो फिर दृष्टा भाव से देखते हैं।
दो चार दासियों को पाया और उठा इनको।
यही तो बहादुरी है कि विक्षेप जब आए तब हम मुस्कुराए।
प्रवीण दासियाँ भाषा में हंस
विक्षेप आ किसको रहा है? मन की मानी हुई अनुकूलता के प्रतिकूल चेष्टा को विक्षेप कहते हैं।
किए हुए हैं। अब बेटी उनको
मन की मानी हुई अनुकूलता के प्रतिकूल जो चेष्टा हुई उसको विक्षेप कहते हैं।
तो हमारे आपके बीच फेंक दी नदी में।
कोई विक्षेप नहीं।
और
हमारी भगवदाकार वृत्ति करना है तो हमको विक्षेप को भी भगवदाकार करना है।
राजकुमार है सैनिकों के साथ।
हमें कुछ भी छोड़ना नहीं, सबको घसीटना है अपने भाव में।
सुंदर राजकुमारी।
कहीं कोई परेशानी नहीं। जैसे भारी विक्षेप पड़ रहा है, कोलाहल अशांति उस उस समय भी हम देख रहे हैं ये गुणों के प्रभाव से हाहाकार मचा हुआ, पर मैं इस समय निर्लेप हूं, मैं इस समय परम शांत हूं, मेरे स्वरूप में कोई अशांति नहीं, गंभीर शांत मुद्रा है, बस संतुष्टा एन केनवा।
ने कहा, यदि हमारे त्याग अगर हमारे एक बूंद पा कैसे पिए? के पाला है और ठाकुर हमारी व्याकुलता।
बस यही प्रवीणता है उपासक की कि अपने को विक्षेप से बचा ले, ना स्वयं उद्विग्न हो और ना अपनी किसी चेष्टा से किसी को उद्विग्न होने दे, अपनी चेष्टा से ना होने दे और दूसरे की चेष्टा से स्वयं अपने को उद्विग्न ना होने दे।
राजकुमारी
जैसे हमारे अंदर विक्षेप आ रहा है, अब वो विक्षेप किस कोटि का है पहले हमको ये देखना होगा।
वैसे
प्रतिकूलता को ही तो विक्षेप मान रहे हैं ना, तो हमारे को प्रभु इस प्रतिकूलता में भी भगवदाकार वृत्ति रहे, इसके लिए मुझे अवसर दिया है, तो मुझे उस समय और डट के भजन करना है।
जी जी।
अब हमें
हाँ, जैसे कोलाहल या किसी भी तरह का विक्षेप है, किसी भी तरह का कोई हमें बार बार परेशान कर रहा है, वो बार बार हमें, तो उस समय हमको अपनी एकाग्रता और फिट कर देनी है।
उनका
मतलब भगवान मुझे इस स्थिति में भी मेरा निरंतर भजन चले, ये इसलिए परिस्थिति भेजा है।
चाहिए कि जो
मुझे भजन छोड़ के भागना नहीं एकांत की तरफ, मुझे वहीं बैठना है।
वासना उसमें दृढ़ विश्वास
अभ्यास हमें ऐसा करना है कि विक्षेप जहां है हमको वहां बैठना है, विक्षेप जहां वहां हमें हटना नहीं। ये विश्वास कर लीजिए, वो भगवान ने आपको पुष्ट करने के लिए विक्षेप दिया है, क्योंकि वो विक्षेप आप मान रहे हैं। जब विक्षेप विक्षेप ना रह जाए तब आपकी ऊंचाई बढ़ी मानी जाएगी। अगर विक्षेप विक्षेप है तो आपको उसी विक्षेप में रह करके निरपेक्ष होकर भजन करना है, तभी आप आगे बढ़ पाएंगे।
माया का कार्य होता है।
पर जितना
अगर विक्षेप बना रहा तो कहीं भी भाग के जाए विक्षेप बना ही रहेगा।
इसलिए जो अगला
हमको विक्षेप दिया ही इसलिए जाता है कि जहाँ जैसे अपना चेला जहाँ कमज़ोर होता है, गुरु वहीं प्रहार करता है।
जितने ऐसा उपासना ऐसा नहीं कि आचरण आ रहे हैं
कुश्ती में जैसे ऐसे मारा कहा तो अब हज़ार बार वहीं मारेगा।
कि आ रहे हैं भगवान चालीसा के बिना तो जो आचरण वो हैं
क्योंकि अगर ये हज़ार बार से परिपक्व हो गया तो दूसरा पहलवान गिरा नहीं पाएगा। ऐसे ही भगवान हमारे गुरु हैं तो देखते हैं काम से विक्षेप, ये क्रोध से विक्षेप, ये लोभ से तो बार बार वही वृत्तियाँ भेजते हैं। तो वो तुम्हें परास्त करने के लिए नहीं भेज रहे, वो परिपक्व करने के लिए भेज रहे हैं।
जो
साधक उसके नकारात्मक सोच में आ जाता है कि अब यहाँ से तो झोला झंडा उठा यहाँ तो बड़ी विपरीतता है।
आचरण आया जाता है और जो समय
अब वो जहाँ जाता है वहीं वो विपरीतता देता है भगवान, इसलिए देता है कि तुमको उसमें परिपक्व होना है।
है इन
परिपक्व नहीं हुआ तो फिर ठीक नहीं है।
बहुत भोजन कर लेने पर फिर समाधि की अगर ऐसा होता लाखों लोग समाधि को प्राप्त लाखों लोग बिना साधना के जीवन से जीवन तक हो गए समाधि में पहुँच जाते
देवर्षि नारद जी ने कहा जनक जी से, बहुत हमको इससे संतुष्टता हुई कि हमें साधना में परिपक्वता कैसी लानी है। उन्होंने कहा विदेह राज कैसे हैं?
सबके दिमाग में बात बैठी है कि अगर आप भोग लेते
सब कुछ तो आपके पास है, रानी है, मकान, महल, सब भोग समान।
लेकिन आप बात समझ लीजिए कि आप
और विदेह राज, देव ही राज सुखों का भोग भोग रहा है तो आप विदेह कैसे हैं?
गए तो मन के गुलाम बन करके गया, वो अवसर नहीं देगा।
आज शयन कीजिए, कल आपको बताएँगे।
जैसे हम भोजन कर लेते हैं तो लगता है कुछ नहीं
कल बताएँगे। भोजन पवाया, महल में शयन कराया। देवर्षि नारद उच्च कोटि के महापुरुष हैं।
बन जाएगा चाहिए खाने को
भगवान की तरह चाहे दैत्य हो, चाहे देवता, सब इनका आदर करते हैं।
लिए उससे विरति हो जाए
महल में जब शयन किया तो अपनी रानी से कहा, जाओ, देवर्षि नारद जी के साथ शयन करो जाकर।
फिर कुछ मिनट नया संकल्प, नई क्रिया।
तो तो आज्ञाकारिणी पतिव्रता।
मैं आशा करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब के पास वाले बेल आइकन को प्लीज़ क्लिक कर देना ताकि मेरे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच पाए। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। Thank you everyone, thanks for watching, bye bye.